हलो फ्रेंड्स आज हम आपको बताने वाले हैं कि मोबाइल से डॉकॉमेंट स्कैन कैसे करें यानि कि अगर आपके पास भी कोई फाइल है जैसे कि आपका कोई डॉकॉमेंट है और आप उसे करना चाहते हैं स्कैन तो कैसे करेंगे आईए आजगी इस वीडियो में हम आपको बताते हैं, यहाँ पर हमको चाहिए होगा एक application, क्योंकि हम अगर बिना application के करेंगे, तो उसमें दिक्कत आ सकती है, तो play store में जाईए, जहाँ से आप application या game डाउलोड करते हो, यहाँ पर आपको search करना है, Adobe Scan, इसे दियान से देखिए, search करिए, इसको ही install करिएगा, कोई और सा install मत कर लीजिएगा गलती से, इस सबसे अच्छा है और सबसे safe और easy है, तो हम इसको ही install करते हैं, फिर आप इसे यहाँ से open कर लीजिए, open करने के बाद आपके पास ऐसा page आ जाएगा, यहाँ पर आपको sign in with google पे touch करना है, इस पे touch करने के बाद आपके phone में जो भी gmail ID होगी, वो show करा देगा, तो यहाँ पे आपको कोई एक gmail ID select कर लीनी है, इसके बाद आपके पास एक नया page आ जाएगा, जो कि इस application का ही main page होगा, तो यहाँ पे हम थोड़ा सा wait करते हैं, continue वाले option पे touch करिएगा continue वाले option पे touch करने के बाद यहाँ पर यह option आ जाएगा, let's go पे touch करें, आपका camera चालू हो जाएगा, allow करना हो कहता है, तो allow करें और यहाँ पे आपका जो document है, उससे आपको scan करना है, तो example के लिए मेरे पास यहाँ पे एक book है, मैं उसको scan करूँगा, तो मेरे phone का camera clear नहीं है तो उसे थोड़ा ignore करिएगा, तो मैं इस page को scan करूँगा, तो हमने photo click कर ली है, यहाँ पे यह वाली, तो यहाँ पे मैं ज्यादा photo ले लेता हूँ, इस पे हम touch करते हैं, allow करते हैं, तो मैं इसे करता हूँ, यहाँ पे photo click करता हूँ, इसको यहाँ पे आ चुकी है, keep scanning पे touch कर एक photo हमारी हो चुकी है, नीचे की तरफ, दूसरा page कर लेते हम यहाँ पे, आप जितने मर्जी page कर सकते हैं यहाँ पे, तो यह हो चुका है, दो page हमने यहाँ पे लिये हैं, adjust कर लिजिए, आप यहीं से select scanning पे touch करें, यहाँ पे photo जितनी होंगे वह आ जाएंगी, आप यहाँ से अपने camera से भी photo ले सकते हैं, यानि कि जो gallery में photo हैं, उसे ले सकते हैं, इस पे tick mark करिए, यानि touch करिए, जो भी photo होंगी यहाँ पे दिखा देगा, यहाँ पे आपको मिले इसको आगे पीछे कर सकते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा filter, इस पे touch करें, ओरिजिनल color कर दीजिए, फिर दूसरा वाला भी ऐसे कर दीजिए, सारे page पे कर दीजिए, तो यहाँ पे करिए filter वाले option पे touch करें, इस वाले option को चालू करके एक बार करेंगे तो सारा हो जाएगा अचारे पेजों पर यह अपलाई हो जाएगा यहां से आप इस रोटेट कर सकते हैं यहां से क्रॉप कर सकते हैं यहां से नाम डालीए इसका सेव PDF पे टच करें सेव PDF पे टच करने के बाद आपका जो PDF है वो क्रियेट होने लग जाएगा यानि अगर आप इसे JPG में सेव करना चाहते हैं तो JPG में सेव करिए यहां पर आपको मिलेगा more option इस पर touch करें यहां पर आपको मिलेगा copy to device इस पर touch करें और आपकी file एक file यानी copy file आपकी device में भी आ जाएगी आप इसे यहां से share भी कर सकते हैं जैसे कि WhatsApp बगर आपे तो मैं share करता ह हूं WhatsApp पे यह रहा WhatsApp मैं इसे open करता हूं और अवाच्छए पे select करके अपने दोस्त को send एक copy example के लिए तो यह रहा मेरे दोस्त का folder इसे open करता हूं मैं और send कर देता हूं तो यह हो चुका है ऐसे आप इसको इस्तिमाल करें वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें